सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं लवजीत सिंह और आप देख रहे हैं YouTube चैनल गुड बॉय। आज हम स्क्रीन रिकॉर्ड के बारे में बात करेंगे, जो कि यूबंटू में हम कैसे कर सकते हैं और screenshot कैसे ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास जो है शॉर्टकट की है, जिसे हम ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट इन तीनों को दबा कर रखना है और साथ में आर दबा देना है। तो मैं ट्राई करता हूँ alt control shift plus R. अभी देखो मैंने आर को दबाया तो यहाँ पर जो हमारे पास है कुछ ऑप्शन आ रही है। ऑप्शन ये है, ये हमारी वीडियोस है, स्क्रीन साफ नहीं आ रही तो यहाँ पर देखिए ये हमारी वीडियोस के लिए है और ये हमारे screenshot के लिए है। अगर हम video रिकॉर्ड करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, अगर हम screenshot लेना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर मैंने मान लो यहाँ पर क्लिक किया तो मैं यहाँ से प्रेस करूँ तो स्क्रीन सिर्फ इतना ही जितना ये दायरा है बना हुआ है, जैसे हम ज़्यादा या कम करना चाहते हैं अपने हिसाब से तो उसी हिसाब से वहाँ से ही screenshot लिया जाएगा। अगर मैं पूरी स्क्रीन का लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर स्क्रीन कर दूँगा तो फुल स्क्रीन हमारा जो है screenshot ले लिया जाएगा। तो सबसे पहले मैं करता हूँ एक screenshot ले लेता हूँ। तो ये देखिए हमारा जो स्क्रीन कैप्चर हो चुकी है। अब हम ढूंढेंगे कहाँ पर इसे। हमने क्या करना है, फाइल मैनेजर पे चले जाना है, फाइल मैनेजर, और यहाँ पर पिक्चर और screenshot. तो ये देखिए हमें screenshot हमारा मिल जाएगा। हम इसे ओपन करेंगे तो ये देखिए हमारा जो screenshot है वो ओपन हो चुका है। अब हम बात करते हैं स्क्रीन को रिकॉर्ड करने की। सेम वैसे ही हमने ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट प्लस आर दबाना है तो ये स्क्रीन हमारे पास खुल जाएगी और ऑटोमेटिक ही जो हमारा है video पे चला जाएगा। तो हमने video पर रहने देना है और स्क्रीन कर लेना है। जब हम स्क्रीन करेंगे तो ये पूरी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना शुरू कर देगा जब हम इस लाल वाले बटन को दबाएंगे। तो यहाँ पर एक नोटिस आ जाएगा वॉल्यूम और पावर बटन के पास। तो मैं इसे दबा देता हूँ एक बार, तो ये गायब हो चुका है और हमारी जो स्क्रीन है वो रिकॉर्ड होनी शुरू हो रही है। तो यहाँ पर देखिए जितने भी सेकंड की रिकॉर्डिंग हो रही है वो यहाँ पर मेंशन कर रहा है नाइन और टेन। तो यहाँ अगर मैं इसे स्टॉप करना चाहूँ अगर मैं मान लो यहाँ पर कोई काम करता हूँ, कोई जैसे मैंने ये टर्मिनल खोल लिया, इस पर कोई भी कमांड लिखूँगा, वो सभी की सभी जो है रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाएगी हमारे पास। तो ये हमारी जो video है वो हमारी 30 सेकंड तक रिकॉर्ड हो चुकी है। तो इसे स्टॉप करने के लिए मुझे यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये देखिए स्क्रीन रिकॉर्डर, स्क्रीन कास्ट रिकॉर्डेड हो चुकी है स्क्रीन। तो इसमें बंद कर देता हूँ। अब वही सेम हमने करना है, फाइल मैनेजर पे चले जाना है। यहाँ पर पिक्चर थी तो अब मैंने क्या करना है, video पे क्लिक करना है। video पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा स्क्रीन कास्ट। सबसे पहले हमने क्या किया, फाइल मैनेजर, उसके बाद वीडियोस और उसके अंदर है स्क्रीन कास्ट का फोल्डर। इसमें डबल क्लिक करके ओपन करूँगा तो यहाँ पर जो भी मैंने रिकॉर्डिंग्स की होगी वो हमारे सामने पेश हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने ये वाली रिकॉर्डिंग अभी की है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए हमारी वीडियोस चल रही है। यहाँ से मैं आगे कर लेता हूँ। ये देखिए हमने टर्मिनल खोला हुआ था, अब मैं कुछ नहीं कर रहा, ये रिकॉर्डिंग चल रही है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. ये बिना किसी सॉफ्टवेयर के है, ये इन बिल्ड इसमें स्क्रीन रिकॉर्डर है। तो इसी से आप शॉर्टकट कीज़ जो है वो मैं आपको फिर से बता दूँ। यहाँ पर शॉर्टकट कीज़ है, पहले ऑल्ट दबाना है, कंट्रोल और शिफ्ट, इन तीनों को दबा कर रखना है। उसके बाद हमने आर प्रेस कर देना है, तो हमारा वो स्क्रीन कास्ट जो रिकॉर्डर या screenshot जो खुल जाएगा, तो हम स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। Thank you for watching.